टेलीविज़न शो कुमकुम भाग्य में आलिया का नेगेटिव किरदार निभाकर घर घर में अपनी पहचान बनाने वाली एक्ट्रेस शिखा सिंह ने अपने फैंस के साथ एक खुशखबरी शेयर की है। दरअसल शिखा सिंह जल्द ही मां बनने वाली है। शिखा सिंह और उनके पति Karan Singh प्रेगनेंसी को लेकर काफ़ी एक्साइटेड है। दोनों अपने पहले बच्चे के स्वागत करने के लिए तैयार हैं। शिखा की प्रेगनेंसी का यह सातवां महीना चल रहा है। शिखा और करण ने अपने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर कुछ तस्वीरें पोस्ट करते हुए शिखा की प्रेगनेंसी की खबर शेयर की है। करण ने एक तस्वीर शेयर की है जिसमें उनका पेट डॉग भी नजर आ रहा है। यह खुशखबरी शेयर करते हुए करण ने लिखा, हमारा डॉग खुश नहीं है क्योंकि उसका सुकून छीन लिया जाएगा और परिवार में एक नया सदस्य जुड़ जाएगा। शिखा की डिलीवरी डेट जून की है, लेकिन मौजूदा हालातों के चलते वह इन दिनों थोड़ा घबराई हुई है और कोविड नाइन्टीन की वजह से सोशल डिस्टेंसिंग और घर के सैनिटाइजेशन का पूरा ध्यान रख रही है। शिखा ने टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए इंटरव्यू में बताया कि जब करण और मैंने फैमिली प्लानिंग के बारे में फैसला लिया तब किसी ने नहीं सोचा था कि यहाँ कोरोना जैसी बीमारी की एंट्री होगी। मैंने प्रोडक्शन हाउस को पहले ही बता दिया था कि मैं प्रेगनेंसी की वजह से अप्रैल से ब्रेक पर रहूंगी और उन्होंने भी अपनी सहमति जता दी थी, लेकिन इस कोविड नाइन्टीन की वजह से मैं मार्च से ही ब्रेक पर हूँ। शिखा ने आगे बताया, मेरे पति पायलट हैं और लॉकडाउन की वजह से वह भी घर पर है, वरना वो ट्रैवल कर रहे होते हैं। इन दिनों घर का सारा काम हम दोनों खुद ही कर रहे हैं। मेरे पति टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट हैं और उन्होंने मेरे लिए रोबोट जैसी मॉपिंग मशीन खरीद दी है, जिससे कि पूरा फ्लोर खुद ही साफ हो जाता है। मैं अपनी फैमिली और पेट के लिए खाना बनाती हूँ। शिखा आगे कहती है, हरियाणा से उनकी माँ और बहन उनके पास मुंबई आने वाले थे, लेकिन अब लॉकडाउन की वजह से यह मुमकिन नहीं है। हमारा घर हॉस्पिटल से बहुत पास है। ऐसे में डॉक्टर्स हमें ऑनलाइन क्लासेस दे रहे हैं कि कैसे ऐसे वक्त में प्रेगनेंसी में खुद और बेबी का ध्यान रखना चाहिए। शिखा ने बताया कि बच्चे के जन्म के बाद भी वह कुछ महीने सेल्फ आइसोलेशन में रहेगी।
शिखा कहती है कि बेबी के आने के बाद काम पर वापस जाने से पहले मैं क्वारंटाइन होने वाली हूँ। बेबी के साथ में बाहर जाने का सोच भी नहीं सकती। कुछ समय तक रिलेशनशिप में रहने के बाद शिखा ने मई 2016 में करण से शादी कर ली। आपको बता दें, शिखा ने अपने करियर की शुरुआत लेफ्ट राइट लेफ्ट सीरियल से की थी। इसके बाद वे न आना इस देश लाडो, ससुराल सिमर का, घर की लक्ष्मी बेटियां, उतरन और लाल इश्क जैसे कई टीवी शोज में काम कर चुकी है। हम शिखा और करण को उनके घर आने वाले इस नन्हे मेहमान के लिए ढेर सारी बधाई देते हैं। और भी लेटेस्ट वीडियोस के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.